दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि स्यनोप्सिस को किन एलिमेंट से लिखा जाता है। पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि स्यनोप्सिस कैसे लिखा जाता है, तो जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है वो लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों अब भी कई लोगों ने मेरे से बात करी, कई लोगों ने मेरे को अपने स्क्रिप्ट्स भेजे, उन्होंने स्यनोप्सिस भेजे, तो उनका ये कहना था कि सर इसके अंदर किस तरीके से हम और ज़्यादा एग्जाम्पल के साथ अगर आप बताएं तो उसके अंदर हम ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। तो मैंने इसीलिए ये वीडियो बनाया है ताकि आपको एलिमेंट्स के बारे में पता चल जाए, जिन एलिमेंट्स को आपने अपने स्यनोप्सिस में हाईलाइट करना है। तो आज इस वीडियो को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किन एलिमेंट्स को आप लोगों ने ध्यान में रख करके अपने स्यनोप्सिस को तैयार करना है। चलिए शुरू करते हैं।
क्या आप फिल्म एंड टेलीविजन प्रोडक्शन में करियर की शुरुआत करना चाहते हैं?
कैसे शुरुआत करें?
पक्के इरादे के साथ हमसे संपर्क कर सकते हैं।
दोस्तों, आपने अपने आसपास ऐसे बहुत सारे पढ़े लिखे और मेहनती लोगों को देखा होगा जो बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उस मुकाम तक नहीं पहुंचे जिसके वो काबिल हैं। और दूसरी तरफ ऐसे भी लोगों को देखा होगा जो ना ज्यादा पढ़े लिखे हैं, ना मेहनत पर यकीन रखते हैं, लेकिन फिर भी बेहतरीन लाइफ स्टाइल गुजारते हैं। इसका राज क्या है? ऐसा वो क्या है जो जान गए हैं? शिक्षा और रोजगार के विषयों से जुड़ी विशेष जानकारी के लिए W W W consultant Prithviraj dot com. शिक्षा के साथ साथ रोजगार का सुनहरा अवसर। W W W consultant Prithviraj dot com.
Film और टेलीविजन प्रोडक्शन में करियर बनाना और बिजनेस करना होगा आसान, अगर आप जान लेंगे कि क्या होती है फिल्म और कैसे बनती हैं फिल्में।
तो स्यनोप्सिस को तैयार करने के लिए स्यनोप्सिस में आपने क्या दिखाना है? अगर आप ऐसा समझें कि ये जो आपके स्यनोप्सिस से जो फिल्म बनने वाली है वो आप पर्दे तक पहुंचाना चाहते हैं, तो आप डायरेक्टर को अपनी फिल्म को इस कागज़ के ऊपर दिखाते हैं। यानी डायरेक्टर आपके स्यनोप्सिस से उस फिल्म को देखने की कोशिश करता है और आप उसको वो जो फिल्म है वो उस पेपर के ऊपर लिख करके दिखाते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी आर्ट है और इसकी शुरुआत ही स्यनोप्सिस से होती है। स्यनोप्सिस के बाद स्क्रिप्ट और स्क्रिप्ट के बाद में स्क्रीन प्ले। इन सबसे पह, इन सबको पढ़ने से पहले डायरेक्टर आपकी स्क्रिप्ट को या आपकी फिल्म को स्यनोप्सिस पे पढ़ता है, स्यनोप्सिस से पढ़ता है पेपर के ऊपर।
तो इसको इस तरह से समझते हैं हम लोग कि जब हम लोग पूरी प्लॉट को, जो स्टोरी है, स्टोरी के जो प्लॉट है, उनको जब हम घटनाक्रम के अंदर एक के बाद एक सीक्वेंस वाइज दिखाते हैं तो उससे पूरी पिक्चर बनती है। तो आपको स्यनोप्सिस में इसी चीज़ को, Story plot को, Story plot का भी जो एक वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया है, जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं। तो Story plot जो है उसको आप स्यनोप्सिस में कैसे कन्वर्ट करें, उसको कन्वर्ट करने के लिए आपको इन एलिमेंट्स को समझना चाहिए और इन्हीं एलिमेंट्स को यूज करना चाहिए। ये है इस तरह से। पहला एलिमेंट है कैरेक्टर। देखिए, आप जिस टाइम स्यनोप्सिस लिखें तो स्यनोप्सिस लिखने का मतलब है कि आप अपनी स्टोरी बता रहे हैं, उसको एक्सप्लेन नहीं करना है आपको। एक्सप्लेन करने के लिए आपका स्यनोप्सिस बिगड़ जाएगा जैसे ही आप एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। आपने सिर्फ स्टोरी को बताना है और स्टार्टिंग करनी है आपको कि कैरेक्टर क्या है। कैरेक्टर से मेरा मतलब है कि जो मेन प्रोटोगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट दोनों, प्रोटोगोनिस्ट में जो सच्चाई के लिए लड़ रहे हैं, अच्छाई के लिए लड़ रहे हैं, और प्रो और एंटागोनिस्ट जो बुराई के लिए या झूठ के लिए, तो उनका भी एक ग्रुप है और प्रोटोगोनिस्ट का भी एक ग्रुप है। तो प्रोटोगोनिस्ट को और एंटागोनिस्ट को ही दोनों को कैरेक्टर मान के चलिए आप। पहले आपने प्रोटोगोनिस्ट से कैरेक्टर की स्टार्टिंग करनी है और उसके बाद में एंटागोनिस्ट की भी उसके अंदर जिक्र करना है। ये है पहला एलिमेंट जिसका कैरेक्टर नाम होता है। उसके बाद में आप दूसरे एलिमेंट की बात करते हैं तो दूसरा एलिमेंट है, ध्यान रखना है। तो उम्मीद है आपको इससे कुछ फ़ायदा मिलेगा और आप कोशिश कर पाएंगे, ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएंगे। Thank.